देखिए व्रशब लगन की ये पत्रिका सुराश्री का चंदर्मा इनके तीसरे हाउस में याने की तृत्य भाव का स्वामी तृत्य हाउस में बहुत ही अदम में सहस के ऐसे बालक होते हैं जिनका तृत्य तृत्य इस्थान के अंदर विराजमान हो और खास तोर से उच्चे के साथ जो है विराजमान है दशमभाव में आने वाले समय के अंदर इस बालक का भविश्य काफी नहीं बहुत जरूर से जादा उजवल है निश्चंत रहिएगा ऐसा बालक अपने माता-पिता की सेवा का जो इसके अंदर भाव जो होगा वो कूट-कूट कर भरा होता है इनको थोड़ा सा पैरों में चोट लगने का चांस यहां पर दिखाई देता है उससे के इंबालक से कहिएगा बहुत तेज जो है कोई भी ऐसा वेकल जो है वो ड्राइव ना करे इस तरीके का ध्यान रखना होगा कच्चे दूद के अंदर काला तिल मिलाना है और थोड़ा अगली कॉलर दिल्ली से है प्रीती आपका बहुत-बहुत स्वागत है आप अचार जी से सवाल करें अचार यह परनाम श्री रादे प्रनाम अन्दर जी मुझे अपने बेटे के बारे में जामना है जी उसकी डेटा बात है 21 अपन नाइंटीफोर आज के एक बच्चे दसन सवाल पूछे इसके कैरियर के बारे में जानना है इसका भविश्य मुझे कैरियर किस लाइन में बनेगा दूसरे इसका वहवार इस्पेशली पेरेंस के साथ अच्छा नहीं है बिल्कुल गी और हमेशा मुझे इलेक्टॉनिक चीजों में लगा रहता है रात में देर तक सवेव फिरोथ नहीं पाता है इसको लेक्टॉनिक इसका फ्यूचर क्या है कि मस्तक पर केसर का तिलक करना आरंब करें इनके हाथ से हो सके तो गव की सेवा भी करवाईएगा सवा साथ से सवा दस रत्ती के मद्दे आप इने एक शुद ओपल धारन करवाईए लाप भी होगा और अपने पित्रों के निमित कुशन कुछ इस बालक के हद से दान मित्रों ने बताया था कि आज का सीक्रेट नंबर आप सभी लोगों के लिए बंदूओं के लिए माताओं बेनों के लिए बहुत खास है तो क्या विदी रहेगी वो भी बताएंगे लेकिन आप पहले इस नंबर को नोट करिए और नोट करने से पहले हमारी शर्त नोट कर लेजिए इसको किसी के साथ भी आप बिल्कु साजा नहीं करेंगे नहीं लिखते वक्त और नहीं रखते वक्त मुलांक एक आज लिखेंगे 82 नंबर को आज मुलांक एक वालों का जो सेक्रेट नंबर है वो है 82 नंबर मुलांक दो आज नोट करेंगे 18 नंबर को मुलांक त आज नोट करेंगे 21 21 नमबर को मुलांक 4 आज नोट करें 22 नमबर को और मुलांक 5 आज नोट करेंगे 29 29 नमबर को बारे आचुकी ये 6 नमबर की 14 नमबर लिखें अपने सीक्रेट नमबर पर और मुलांक 7 आज नोट करेंगे 52 याने की 52 नमबर को मुलांक 8 आज नोट करें 62 नमबर को और मुलांक 9 आज नोट करेंगे 100 नमबर यानि कि 100 मित्रो आपने अपना अपना सीक्रेट नमबर नोट कर लिया होगा क्या विदी है ये आप जान लीजिए आज शुक्रवार का दिन है आज मालक्षमी का भी दिन है और श्राद भी श्राद पक्ष भी चल रहा है आप एक दूर्वा लीजिएगा इसके अभाव में आप एक अनार की कलम भी ले सकते हैं शुद केसर के द्वारा उसके अंदर थोड़ा सा केसर के अंदर आप खुलाब का इत्र मिला लीजिएगा इसके द्वारा आप अपने सिक्रेट नंबर को लिखिएगा और अपने पित्रों को याद करते हुए एक लाल धागा इसके उपर लपेट कर अपनी पॉकेट या पर्स में रखिएगा इस उपाई को करिएगा देखिएगा आप अननदित होंगे साथी साथ आपके पित्रों की किरपा आप पर अवश्य होगे तो इस मुलांक का और इस सिक्रेट नंबर को अगर आप अपने पास रखेंगे तो आपका भाग जब बदल सकता है हमारी एक और कॉलर हमारे साथ जूट चुकी है आपका बहुत बहुत स्वागत है लाइव इंडिया पर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं आचार जी नमस्ते मैम जी नमस्ते पर नाम आचारे जी श्री रादे आचार जी मैं अपने बेटे के लिए पूछने चाती हूँ और उसकी डेट उप परता है 26 आज 2014 और इनके इस्ट दो कौन से आए भविशे कैसा रहेगा और दोश और उपाए संसकार वन रहेगा या नहीं ये बता दीजिए अचार जी बिलकुल देखे आपको बताते हैं कि व्रश्चिक आपके सुपुत्र का लगन है और जो इसकी राशी है बालक की वो बताते हैं कि सिंग राशी है इस समय सिंग राशी पर राहु देव का ब्रहमन राहु देव इस समय उस पर गोचर कर रहे है शुकर की महादशा राहु की ही इस समय अंतरतशा है इस बालक के वजन के बराबर हरा चारा या साथ तरीके का आनाज किसी गवशाला में दान कराईएगा हो सके तो इस बालक को किसी गवशाला में ले जाईएगा इनका दाया हाथ किसी सफेद गाई के उपर इस पर शलका सा करवा दीजिएगा लाब भी होगा और आने वाले समय में बहुत ये उच्छ कोटी का बालक बनेगा और साथी साथ संसकार इस बालक के अंदर कूट कूट के भरे होगा चलिए अब वक्त हो गया है आपके राशी फल क्यों बताने का अब बात करते हैं मेश से लेके कन्या तक का राशी फल क्या कुछ है आप नोट करिए बिल्कुल मित्रो क्या कह रहे हैं सितारे आपके आपको बताते हैं मेश से लेके कन्या तक के सभी अपनी माताओं बेहनों और बंदुओं को मेश राशी वाले सभी बंदुओं को शुब समाचार कल के दिन अवश्य प्राप्त होगा सेहत का लेकिन इनको ध्यान रखना होगा लाल रंग शुब रहेगा और भागय का प्रतीशत रहेगा बच्पन बताएं आपको विरशब राशी के बारे में यात्रा का योग आपके जन्मांक में बन चुका है बढ़ाई पर ध्यान भी रखिएगा नेला रंग शुब रहेगा भागय का प्रतीशत रहेगा सर्सर्ट मिथन राशी आर्थिक लाप की संभावना कल के दिन पहले से बेतर होने लगेगी दार में क्यात्रा का योग आपके जन्मांक के अंदर बन चुका है कल आप अवश्य करेंगे ये आत्रा बादामी रंग शुब रहेगा और भागय का प्रतीशत रहेगा पिच्चा से करक राशी प्रेम संबंद आपके कल के दिन जरूर बनेंगे सिक्षा में भी सफलता मिलेगी सफेद रंग शुब है भागय का प्रतीशत है सेवेंटीफोर अर्था चौहत्तर सिंग राशी नई मित्र बनेंगे मेहनत का फल आपको कल के दिन अवश्य मिलेगा गुलाबी रंग शुब है भागय का प्रतीशत है 62 करने राशी मा की सेहत का आपको कल के दिन ध्यान रखना है कल वैसे भी मात्रनों में है यदि आपकी मा दिवंगत हो चुकी है तो भी और नहीं हुई है तो भी उनका आशिरवाद आप अवश्य प्राप्त करिएगा अधिकारियों का भरपूर सहयोग मिलेगा प्रफ्टन में नमस्कार गुरूजी रादे राधे श्री राधे प्रानाम गुरूजी मुझे एक बात पूछना है आपके एक तो बच्ची के लिए पुचना है और दूसरा ये पूचना है कि आप जो ये मुलांक बताते हैं और जो राशी पल बताते हैं जो आपका जो इस सीक्रेट नंबर होता है यह आपके मूलांग के आधार पर होता है यदि आपका जन्म किसी भी माह की एक तारिक को या फिर 10 तारिक को या 19 तारिक को या 28 तारिक को हुआ है तो देवी जी मान के चलिएगा आपका जो मूलांग होता है वो एक होता है उसी के आधार पर जो उसका सीक्रेट नंबर दिया जाता है उसको आप नोट करिएगा हमेश आपका राशी फलका इसको सुबह साड़े पांच बज़े के हिसाब से सूरे की स्थिति को देखते हुए तयार किया जाता है ताकि आप लोगों को बंदूओं को माताओं बहनों को आने वाले दिन में कोई परेशानी ना हो और आपका हर कारिये निर्विग लूप से संपना ह अब आप सवाल पूछ सकते हैं आप अपने बच्ची से रिलेटेट सवाल कर रही थी बताइए जी बच्ची का देटोबर्त है 21-298-1998 ठीक है जन साल और जन का समय? समय है शाम को तीन बच्ची के बावन मिनत जीन भर्याना आप सवाल करिये है हाँ जी जी मेरी बच्ची बी ए टाइकोलजी ने सेकेंड एर में परती है बच्ची आपको बताते हैं करक लगन की यहां पर बालक की पत्रिका है बालिका की और चंदरमा जो इनका व्रेश्चिक राशी मेर्था नीच का है और वो भी पंचम भाव के अंदर विराजमान सरपर्थम तो आपको बता दें ऐसा जो बालक बालिका होता है बच्चा या बच्ची होती है वो अपने मन के अंदर ही बात को छुपा कर रखते हैं सरपर्थम आप एक उपाय करिएगा कि नित्पे साई सूर्यास्त होने के बाद इनको दूद, दही और चावल का सेवन बिलकुल ना कराईएगा सूर्ये, ब्रहस्पती, बुद, मंगल और केतू इनके अस्टमभाब के अंदर विराजमान हैं शुक्री की महा दशा, ब्रहस्पती के अंतरदशा हो सके तो इनके हाथ से सफेज, चंदन, रूई और दही का दान शुकल पक्ष के शुकरवार के दिन कराईएगा मस्तक पर केसर का तिलग जरूर कराईएगा, सवाचे से साड़े साथ रती तक का एक पुखराज भी धारण अवश्य कराईएगा चले इसे के साथ यहाँ पर वक्त हो गया है, एक छोटी से ब्रेक के लिए रुखने का कल सुबे आपको बताएंगे कि नौमी के शुराद के विधी क्या है और आपको क्या-क्या दिलाएगी यह विधी मात्रि नौमी के शुराद पर क्या कुछ खास करना है मा को समर पिर देखे कल सुबे आठ बज़े के हमारे एक कारिकरिम की जलक और हम लोटें चोटी से ब्रेक के बात प्रिदी में कितना मज़दर वीडियो है अब मैं रहने दे ऐसा मज़ा ना सजा भी बन सकता है संभल कर चलने की आदत ही भली तू और तेरी आदत यार बोला था ना संभल कर चलना अच्छी आदत है कॉंडम देना प्रीज मैं और कहीं भले रिस्क ले लेता हूं पर अपनी जान के साथ कभी नहीं क्योंकि एक बार भी चूके तो है चाईवी एड्स यौन संक्रमन या अंचाहा गर्ब कुछ भी हो सकता है इसलिए कॉंडम हर बार एक अच्छी आदत कि भाई बोले तो अपन के रिया में अपन से बड़ा टिंजर को ना गया वाई टेंगू और चिकुन गुनिया का मच्छ साफ पानी में पनपता है मच्छ के काटने से बचे बुखा रोतू पेरिसेटमोल लेने का ऐस्प्रिन नहीं पर भाई ये भीमारी का पता कैसे बदन दर्द सरदर्द तेज बुकार ठकावड बदन पे दाने निकले तो मतलब डॉक्टर को मिलने का खुट डॉक्टर ने बनने का समझा वाई आप तो सच्पूच के में बेस हो भाई पितरो आमीमदंत पितरो आती क्रिप्यन पान्त पितराह पितराह छुन्धध्ध्धं पितरो दोष से आपको मुक्ति मिल सकती है वो बताते हैं मित्रो महा उपाए में आज हम आपको बताने वाले हैं कि यदि आपके जन्मान्त में कोई भी पितर दोष कैसा भी पितर दोष आपको काफी हद तक परेशान कर चुका है आपकी नी दुड़ा चुका है आपके घर में जो है कले कलेश का वातावरन रहने लगा है आप बीमार रहते हैं आपके घर के अंदर अन और धनकी काफी हद तक कमी हो गई है जदोजहत काफी हद तक आपको करनी पड़ रही है लेकिन इस उपाई को करने के बाद ये सारी परिशानियों का अवश्य शमन होगा लेकिन पूरे इस उपाई की प्रकरिया में आप अपने मन के अंदर किसी भी तरह का कोई भी जो है कोई द्वेश भावना लाईएगा किसी तरह को कोई टेस्टिंग के तोर पे आप इस उपाई को बिलकुल मत करिएगा पूरी श्रदा भावना के साथ इस उपाई को आमें हो सके तो आप मौन भी रहिए का लाप दुगना हो जाएगा और आपके पितर दोश का शमन में अवश्य होगा बिलकुल और अब बात करते हैं आप से जूड़ी आप से हैं हम में आज हम बात करेंगे आपके सम्मान की अपनाए आज का खास उपाई जो दिलाएगा आपको हर क्षेत्र में सम्मा हमारी कई रूप है तरे नारी आप से हम में माताओ बैनों को आज हम सम्मान कभू सरलसा और बहुत छोटा सा तरीका बताएगे कि वो हमेशा के लिए सम्मानित हो जाए वैसे हमारी कोचिश यही रहती है कि छोटे से छोटा उपाय हो और लाब उसका बिलकुल पिलक्शन देखे इसके नमित आपको क्या करना है दो लॉंग पर आज आपको सिंदूर लगाना है पूरे तरीके से आप इसको सिंदूर इस पर लगाईएगा कहीं से भी छूटना जाए इन दोनों लॉंग पर सिंदूर लगाने के पसचा इन दोनों लॉंग को आप पीपल के द्रक्श के न आप सवाल कर सकते हैं राधे राधे अचारिय जी श्री राधे श्री राधे प्रनाम मैं अपने बारें पूछ रहे हूं मेरी देर का बर्थ है तीन नौंबर उनीश का वानवे तुबे नौ बच के पंद्रा मिनट पे जंस्तल बीर पर आप अच्छे मंगान सवाल पूछे आप अपना मैं गवर्मेंट जॉब के क्यारी कर रही हूं और मेरी इस दिदेओ क्या है और मेरा रासी क्या है अब मेरी गवर्मेंट जॉब में होगी की नहीं जे बिलकुल देखिए आपको बताते हैं बिलकुल आपको प्रयासरत रहना है आगे आपको बता देगी भावचलित के अंदर सुरे की स्थिति नीच की तो हो गई है लेकिन एक आदश भाव में कहीं न कहीं आपको पूरे तरीके से गवर्मेंट जॉब ना प्राप्त हो और हो सके तो नेतर ही लोगों की नित्ते मदद अवश्य करियेगा चलिए अब और राशिफल जान लेते हैं बात करते हैं तुला से लेके मीन तक के राशिफल की और बताते हैं आपको इन राशियों का राशियों तुला राशिवले सभी बंदूओं को मित्रों का साथ कल अवश्य मिलेगा नई काम बनेंगे नारंगी रंग्शुब है भाग्य का प्रतिशात है 59 अर्थाथ उन सक्ट व्रेश्चिक राशि पुराने मित्र मिलेंगे खर्च पर आपको नियंतरन रखना ही होगा कल के दिन कौपर रंग्शुब है भाग्य का प्रतिशात है सरस्थ दनू राशी बड़ों से सला अवश्य लीजिएगा बड़े जो होते हैं उनमें विवेक आप से ज़्यादा होता है इसलिए बड़ों का जो है बिलकुल आप सम्मान के साथ साथ उनकी सला भी अवश्य लिया करिए प्रोपर्टी में निवेश कल के दिन बिलकुल ना करिएगा जामुनी रंग्शुब है भाग्य का प्रतिशत है 59 मकर राशी विवादों से कल के दिन दूर रहिएगा अधिकारियों से भी लाव आपको अवश्य मिलेगा कल के दिन जो दिन होगा वो आपका पहले से बेतर होगा और सामाने भी रहेगा अजनभी ओपर भरोसा बिलकुल नहीं करना फिरोजी रंग्शुब है भाग्य का प्रतिशत है साथ एक और कॉलर हमाई साथ जोचुकी है लता है गोवार्टी से लता आपका बहुत-बहुत स्वागत है आप सवाल पूछ सकती है अचार जी से जी लता आप सुन पा रही है हमें तो सवाल पूछिए अलो जी आप सवाल पूछ सकते हैं अचार जी से आप मैं वह आती से बोल रहा हूँ जी जी आप जन तारिक बताईए जिसके बारे में पूछना है उसके बारे में 24 जी 24 तू 2 थार्टन तू 2 थार्टन समय बताईए जन थार्टन ये सुबह है की शाम है सुबह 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 जन स्थाल बताईए ज़ाटी और सवाल पूछे सवाल पूछे जी विल्कुल देखे विरशब लगन किया पत्रिका पंचम भाव का सौमी सूरे के साथ मिलकर आदिते राजियोग बना रहा है वो भी तशम भाव में बिल्कुल उचकोटी का ये बालक सिक्षक बन सकता है सूर्य और बुद्ध की युती इनके दशम भाव में मंगल इनकमीन राशी के अंदर एकादश भाव में और केतु जो है शुक्र यानि अपने मित्र के साथ मकर राशी के अंदर विराजमान है नवम भाव में ब्रहसपती के महादशा ब्रहसपती के अंतरदशा हो सके तो इनके हाथ से थोड़ा चने की दाल और गुड का दान वीरवार के दिन कराईएगा मस्तकपर के ये सरकते लग कराईएगा इनके हाथ से आपको कुछ न को जरूरत मन्द लोगों को दान कराते ही रहना हैं आने वाले समय में एक नेक व्यक्ति ये साथित होगा बिल्कुल नगाप आई देगा और असाम से सुश्मिता इस वक्त हमारे साथ जो चुके हैं सुश्मिता आप सवाल कर सकते हैं आप अधरो जी और मैदम नमस्कार जी नमस्कार पंडित जी नमस्कार श्री राधे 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 वंडी जी सुश्मिता आप क्या पूछना चाहती हैं बताईए आप सम्मेरा डेटोप बर्स है 21 वबरुरारी हुँआ 1987 1987 समय बताईए समय है 12.32 पीम और जन्स्थल जन्स्थल गवादी गवादी तामी जी मेरा तीन पशना है जी एक्चुली मेरा डिवर्स हो चुकी अभी केस चल रहा है मेरा अभी गवर्मन योग होगा क्या नहीं यार जो केस चल रहा है वो खतम होगा क्या नहीं जी बिल्कुल देखिए मिथुल लगिन की यहां पर पत्रिका सब्तम भाव का स्वामी आपको बता दे ब्रहस्पती राहु के साथ ब्रहस्पती राहु का चंडाल योग बना रहा है बिल्कुल बुद्ध की मादशा और चनी की अंतरदशा है आने वाले समय में आपको बता दे 30 अप्रेल 2017 तक यह मामला जो आपका है वो थोड़ा सा खिच सकता है इसके निमत आप विश्णु भगवान की सेवा अर्चना करिएगा हो सके तो उनके मंदर जाएगा सवा मीटर फीला वस्तर सवा किलो चने की डाल और कम से कम साथ हल्दी की साबुद गांट उनके चर्णों में रखिएगा उनसे प्रार्थना करिएगा और जो गलती आप से हो गई हो उसके लिए शमाय आचना आप अवश्य करिएगा पितरों के निमत कुछ ना कुजदान करिए लाप आपके सामने होगा तो अब वक्त हो गया है आप से इजाज़त लेने का आचार जी ने आज जो तमाम जानकारिया बताई उसके लिए आचार जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद और कल सुबह बताएंगे आपको कि मातर नवमी के शुराद की विधी क्या है और किस तरह से आप अपनी मा का आशिरवाद पा सकते हैं मातर नवमी के शुराद पर क्या कुछ खास करना है मा के नाम समर्पित देखे कल सुबह आच वज़े के कारिकरम की हमारे इस जलक को और हमें दीजिए इजाद नमस्कार अरे दीजिए कितना मज़धर वीडियो है हमें रहने दे ऐसा मज़ा ना सजा भी बन सकता है संभल कर चलने की आदत ही भली तू और तेरी आदत यार बोला था ना संभल कर चलना अच्छी आदत है कॉंडम देना पीस मैं और कहीं भले रिस्क ले लेता हूँ पर अपनी जान के साथ कभी नहीं क्योंकि एक बार भी चूके तो HIV AIDS, यौन संकरमन या अंचाहा गर्ब कुछ भी हो सकता है इसलिए कॉंडम एक बार बोला क्या क्या रही दिया अरे ये बच्चा अरे कुछ पकड़ो इसे कहां जा रहे हो सुरी डॉक्टर अंकर आपको इतना भगाने के लिए पर मेरी ममी के पेख में बहुत बढ़त हो रहा है और ये लोग आपके पास आने ही नहीं देते डॉक्टर ये वो HIV की इसी है करते हो आप लोग यह पंके सब लोग को ट्रीक करते होना तो मेरी ममी को भी ठीक कर दोना प्लीज डिलीवरी के तेयारी करो जबी युनुबर्सुल प्रिकॉशन्स पर भरोसा करके रोज अजारों डॉक्टर्स इलाज करते हैं लाखों मरीजों का उनकर भी जिह है जब साथ में सुरक्षा, तो डर्ना कैसा? जब साथ में सुरक्षा, तो डर्ना कैसा? उत्तर प्रदेश के सबालू का हर उत्तर, देखिए उत्तर प्रदेश लाइव, मेरे साथ सिर्फ लाइव इंडिया पर झाल प्रदेश झाल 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 तो आईए मिलते हैं योग एवर मेडिटेशन गुरू मनीश जी से बिमारी के जड़ के बारे में बताने की ताकि आपको या आपके परिवार में जिसको भी तकलीफ है उसको हम ठीक कर सकें क्योंकि हमारी संस्था का मकसद है कि अगर हम भारत में पैदा हुए हैं इस वेदो के देश में जहां कर इतने धरम गुरू हुए है इतने ग्यानी लोग हुए उसके बावजूद दुनिया इतनी दुखी है तो हमारी कोशिश यह है कि अगर हम भारत में पैदा हुए हैं तो हम सुखी रहें दुखी रहें हैं डॉक्टर ने ये बोल दिया उसके बार में सला लेते हैं बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि हमें मिलती हैं दुखाई हैं दर्दों के नाम पे तो ये ध्यान से पड़ो लिखावाज संभल करके लिए पेन के लिए रद्वाएं इसका नुकसान क्या होता है लोगों की किड़निया फेल होती हैं डाइलेसीज हो रहे हैं जोडों के दर्द की गोलिया खाने से लीवर तक खराब हो